तेज तराक युवा नेता को बर्बाद करने का प्रयास shivanand tiwari जी जेडीयू और भाजपा के साजिश के तहत कर रहे हैं, क्योंकि वो अस्थायी तौर पे कभी भारतीय RJD के साथ नहीं रहे, RJD के साथ थे तो लालू यादव जी को जेल भेजवाए। shivanand tiwari जी का बड़ा हाथ है, वो कब जब भी मुंह खोलते हैं तो गड़बड़ बोलते हैं। इसका दो मतलब हो सकता है, या तो shivanand tiwari जी का कोई वजूद नहीं है, अगर वजूद है तो गए क्यों नहीं। वो RJD का आंतरिक मामला है, लेकिन shivanand tiwari जैसे व्यक्ति जिस दल में रहेंगे घून की तरह उसको खा जाएंगे।
दिनों में shivanand tiwari का लेटर बम बहुत ज़्यादा धमाकेदार रहा, ये भी कहा गया कि भाई <laughs> ये तो आप भी जानते हैं।
आदरणीय shivanand tiwari जी बहुत वरिष्ठ नेता हैं, लेकिन उन्होंने पुत्र मोह त्यागने की बात आ, हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व को कहा, तो उनसे हम आग्रह करेंगे shivanand tiwari जी, आप तो आदरणीय देश के बड़े नेता रामानंद तिवारी जी के पुत्र हैं, आप तो स्वयं वंशवाद के उपज हैं, और shivanand tiwari जी के पुत्र राहुल तिवारी जी अभी एमएलए हैं RJD के, तो उनके पुत्र भी वंशवाद के ऊपर, तो जो वंशवाद के ऊपर स्वयं हो वो दूसरे को नसीहत क्या देंगे। दूसरा, shivanand tiwari जी अपने अप्रासंगिक हो गए हैं, अपनी प्रासंगिकता बनाए रखने के लिए अलुल जलुल बोलते रहते हैं, यही बात पार्टी फर्म में रखे रहते हैं, तो मुझे लगता है कि tejashwi yadav जी आज सीएम होते हैं। shivanand tiwari जी के झूठ के पुलिंदों के कारण ही आज लालू प्रसाद यादव जी जेल में हैं। तो पहले उन्होंने तो लालू यादव जी को बर्बाद किया, पहले पिता को बर्बाद किया, आज वो tejashwi yadav जी से युवा नेतृत्व तेज तराक युवा नेता को बर्बाद करने का प्रयास shivanand tiwari जी जेडीयू और भाजपा के साजिश के तहत कर रहे हैं, क्योंकि वो अस्थायी तौर पे कभी भारतीय RJD के साथ नहीं रहे, RJD के साथ थे तो लालू यादव जी को जेल भेजवाए, फिर वो नीतीश जी के साथ चले गए, भाजपा में जाने का मन होगा, तो वो RJD को बर्बाद करना चाहते हैं, tejashwi yadav जी को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, जेडी और जेडीयू और भाजपा के संरक्षण में रहकर।
तो इसका मतलब कि इस बार जो तेजस्वी जी नहीं बने, इसके पीछे भी कहीं ना कहीं shivanand tiwari।
shivanand tiwari जी का बड़ा हाथ है, वो कब जब भी मुंह खोलते हैं तो गड़बड़ बोलते हैं, कभी पार्टी नेतृत्व उन्होंने बताई, अभी हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं महागठबंधन का, वो किस क्षेत्र में जाकर प्रचार किए हैं? अपने पुत्र के क्षेत्र के अलावा महागठबंधन दो सौ तैंतालीस सीट पर चुनाव लड़ रहा था, तो एक सीट पर उनके पिता पुत्र लड़ रहे थे, दो सौ बयालीस में किस सीट पर गए वो प्रचार करने महागठबंधन के लिए वोट मांगने? कहीं नहीं गए। इसका दो मतलब हो सकता है, या तो shivanand tiwari जी का कोई वजूद नहीं है, अगर वजूद है तो गए क्यों नहीं। तो shivanand tiwari जी बताएं कि उनकी वजूद खत्म हो गया था इसलिए किसी सीट पर नहीं गए, या उनकी वजूद थी महागठबंधन को नुकसान पहुंचाना चाहते थे इसलिए नहीं गए। ये तो shivanand tiwari जी बताएंगे।
तो मीटिंग में tejashwi yadav कल से मीटिंग होने वाली है, क्या एक्शन लेना चाहिए shivanand tiwari पे?
वो RJD का आंतरिक मामला है, लेकिन shivanand tiwari जैसे व्यक्ति जिस दल में रहेंगे घून की तरह उसको खा जाएंगे।